अगर आप भी बहुत ज़्यादा परेशान हैं अपने सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम से, जिन्हें कवर करने के लिए आप मार्केट में मिलने वाली डाई कलर का यूज़ अपने बालों पर करते हैं, पर ये ना जाने कितने केमिकल से भरे होते हैं जिनको हम अपने White hair को कवर करने के लिए लगाते तो हैं, पर हमें ये जानना भी ज़रूरी है कि हम इनसे अपने White hair की कुछ समय के लिए तो प्रॉब्लम को ख़त्म कर सकते हैं। हमारे सिर में जो White hair होते हैं उनको थोड़े समय के लिए तो कवर कर सकते हैं, जो बहुत ही इंस्टेंट हमारे बालों को काला करने में हमारी हेल्प करता है। पर जब ये हमारे बालों से धीरे धीरे निकलना शुरू हो जाते हैं तो बचे हुए सिर के काले बाल जो होते हैं उनको भी व्हाइट करके निकलते हैं। इससे हमारे बालों में White hair की जो गिनती है वो दिन पे दिन बढ़ना शुरू हो जाती है। अगर आप भी सफ़ेद बालों की ऐसी परेशानी से परेशान होकर ऐसा कुछ सोच रहे हैं कि अपने सफ़ेद बालों की जो प्रॉब्लम है उसको जड़ से ही खत्म कर सकें, ताकि बार बार आपको किसी भी डाई या कलर की अपने बालों पर लगाने की जरूरत न पड़े, बहुत ही नेचुरल तरीके से आपके grey hair black hair में रिवर्स होना शुरू हो जाए। तो आज की इस रेमेडी में मैं आपके साथ में एक ऐसी डी I Y dye share करूंगी जो आप घर पे आसानी से बना सकते हैं। बहुत ही नेचुरल इंग्रेडिएंट के साथ ये डाई बनकर तैयार होगी और इसमें कोई भी किसी भी तरह का केमिकल ना होने की वजह से ये आपके बालों को जड़ से रिपेयर करेगी। ये आपके हेयर की ग्रोथ को भी प्रमोट करेगी, हेयर को सॉफ्ट सिल्की बनाने में आपकी हेल्प करेगी, hairfall को कंट्रोल करेगी। तो चलिए आज की इस रेमेडी में डी I Y dye को हमने किस तरीके से रेडी किया है, इसके लिए प्लीज़ आपको वीडियो को पूरा ज़रूर देखना है। अगर वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे तो किसी भी इंग्रेडिएंट को आप मिस कर देंगे और आपको ठीक से पता नहीं चलेगा कि क्या इंग्रेडिएंट इसमें यूज़ किए गए हैं और किस तरीके से इसका एप्लीकेशन अपने बालों पर करना है। और आपको अगर वीडियो यहाँ पर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा ऐसी यूजफुल रेमेडीज़ को मेरे चैनल पर देखने के लिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा मेरी छोटी सी इस फैमिली का हिस्सा बनने के लिए। सबसे पहले हमें क्या करना है, एक तवे पे किचन हल्दी का यूज़ करना है। जो आप सब्जी में अपने घर पर बनाने में हल्दी का यूज़ करते हैं उसी हल्दी का यहाँ पर यूज़ करना है। यहाँ पर मेरे grey hair की प्रॉब्लम ज़्यादा बालों में नहीं है, बस मैं आपको इस डी I Y को बनाकर दिखा रही हूँ। इसके बेस्ट रिजल्ट आपकी grey hair अगर ज़्यादा होंगे तभी आपको मिल पाएंगे। तो यहाँ पर ये हल्दी आपको इस तवे पर डालनी है। आयरन का कोई भी आप तवा ले लीजिएगा। उसके बाद क्या करना है, आपको बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको बिल्कुल ब्लैक होने तक अच्छे तरीके से रोस्ट करना है। हल्दी जो होती है उसमें करक्यूमिन नामक एक तत्व होता है जो बालों का रंग बदलने में मदद करता है। बालों में हल्दी का हेयर मास्क लगाने से सफ़ेद बालों की जो समस्या है हमारे बालों से धीरे-धीरे खत्म होना शुरू हो जाती है। ये हमारे बालों को जड़ से काला करने में बड़ी अच्छे से हेल्प करती है हमारी। अगर हम रेगुलर अपने बालों पर हल्दी का यूज़ करते हैं, हल्दी के हेयर मास्क का यूज़ करते हैं, तो ये हमारे सफ़ेद बालों की जो प्रॉब्लम है उसको जड़ से खत्म करने में बहुत ही अच्छे से हमारी हेल्प करती है। साथ ही हल्दी जो होती है वो हमारे हेयर से hairfall को रिड्यूस करती है, हेयर की स्कैल्प की जो हेल्थ होती है उसको इम्प्रूव करती है, उसको हेल्दी बनाती है। साथ ही हमारे हेयर की जो ग्रोथ है उसको प्रमोट करने में हेल्प करती है। किसी भी तरह का इन्फेक्शन अगर स्कैल्प में होता है ये उसको हमारे हेयर से ख़त्म करती है। अब यहाँ पर इसको बिल्कुल ब्लैक होने तक हमें अच्छे तरीके से रोस्ट करना है। जब ये रोस्ट हो जाएगी तो आपको क्या करना है, एक बाउल में इसको ट्रांसफर कर लेना है। ये बहुत ही अच्छी anti inflammatory anti fungal property से भरी हुई होती है जो कि हमारे हेयर की स्कैल्प से जुड़ी सारी समस्याओं को जड़ से खत्म करने में बहुत ही तेजी से हमारी हेल्प करती है। बाउल में ट्रांसफर करने के बाद इसमें आपको तीन से चार पाउच जो कॉफ़ी के छोटे वाले पाउच आते हैं उसको इसमें डाल देना है। कॉफ़ी जो होती है हमारे बालों की जो ग्रोथ है उसको काफ़ी तेजी से प्रमोट करने में हमारी हेल्प करती है, बालों का झड़ना रोकती है, साथ ही बालों को बहुत ही हेल्दी बनाती है और ये हमारे बालों को काला करने के लिए भी कॉफ़ी को बहुत ही नेचुरल तरीके से एक हेयर डाई के रूप में इस्तेमाल किया जाता है अपने बालों पर। ये हमारे जो बाल हैं उसको बहुत तेज़ी से सॉफ्ट, सिल्की, स्मूथ बनाने में भी हमारी काफ़ी अच्छे से हेल्प करती है। अगर हमारे हेयर की स्कैल्प बहुत ज़्यादा वीक हो चुकी है तो ये हमारे हेयर की स्कैल्प को बहुत तेज़ी से स्ट्रॉन्ग बनाकर हेयर की जो ग्रोथ है उसको प्रमोट करती है और hairfall को काफ़ी तेज़ी से कंट्रोल करती है। इसके यूज से हमारे बाल बहुत ही सॉफ्ट स्मूथ से होने शुरू हो जाते हैं। अब हमें क्या करना है, नेक्स्ट इसमें एक से दो चम्मच एलोवेरा जेल डालना है इसकी थिकनेस के अकॉर्डिंग, ताकि ये एक स्मूथ सा पेस्ट हमें यहाँ पर डाई के रूप में मिलकर तैयार हो जाए। तो यहाँ पर अच्छे तरीके से एलोवेरा जेल डालकर इसको अच्छे से हमें मिक्स करना है। एलोवेरा हमारे बालों को बहुत तेजी से सॉफ्ट स्मूथ सिल्की बनाने में हमारी हमारी हेल्प करता है। इसके यूज से हमारे बालों की जितनी भी ड्राइनेस है वो खत्म होती है, बालों का फ्रेज खत्म होता है, स्कैल्प में किसी भी तरह का इन्फेक्शन है वो खत्म होता है, साथ ही हेयर की ग्रोथ को भी ये तेजी से प्रमोट करता है और hairfall को भी कंट्रोल करता है। इसकी यूज से हेयर की स्कैल्प में अगर डैंड्रफ की या इचिंग वगैरह की प्रॉब्लम है तो ये बालों से उसको भी खत्म करता है। अगर यहाँ पे आपने पहले से भी ऑयलिंग अपने हेयर पे की है तो भी आप इसका एप्लीकेशन अपने हेयर पे कर सकते हैं। आपको क्या करना है, इसका एप्लीकेशन अपने हेयर की रूट्स में ज़्यादा करना है, क्योंकि grey hair की जो समस्या होती है वो रूट से ज़्यादा शुरू होती है। आपको क्या करना है, हेयर का थोड़ा थोड़ा पार्टीशन करते हुए अपने सारे हेयर की स्कैल्प में इसका एप्लीकेशन करना है। जब आप इसका एप्लीकेशन अपने हेयर पे कर लेंगे तो आप इसको अपने हेयर पे लगभग दो से ढाई घंटा आराम से लगा रहने दें, क्योंकि अगर आप किसी भी डाई को लगाते हैं तो वो केमिकल से भरी हुई होती है, वो इसीलिए आपके बालों पर इंस्टेंट रिजल्ट देना शुरू कर देती है। बट ये Naturalhairdye है तो इसके लिए आपको इसको थोड़ा सा समय देना ज़रूरी है, इसलिए आप इसको दो से ढाई घंटे अपने बालों पर ज़रूर लगाएं ताकि ये अच्छे से आपके बालों को रिजल्ट दे सके, आपके grey hair को रिवर्स कर सके black hair में। तो यहाँ पर आप इसको दो से ढाई घंटे अपने बालों पर लगाएं। उसके बाद आपने क्या करना है, अपने हेयर को वॉश कर लेना है। यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ क्योंकि मेरे यहाँ पर grey hair की जो समस्या है बालों में वो ज़्यादा नहीं है, तो इसलिए सिर्फ इस डाई को मैं आपके साथ में शेयर करना चाहती थी, इसीलिए मैं यहाँ पर आपके साथ में ये डाई की वीडियो शेयर कर रही हूँ। तो आप अगर इस डाई को अपने हेयर पे लगाते हैं तो पहले आप अपने बालों पर ऑयलिंग बिल्कुल भी मत करके रखिएगा, आप इसको नॉर्मल हेयर में अपने एप्लीकेशन कीजिएगा, जिससे इसके रिजल्ट बहुत जल्दी से आपके हेयर को मिल सके। इस डाई का जो यूज़ है, अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है grey hair की तो आप इसको वीक में दो बार ज़रूर लगा सकते हैं, नहीं तो आप इसको वीक में एक बार लगाएं। अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा grey hair की जो प्रॉब्लम है बन चुकी है तो आप इस डाई को अपने हेयर पे वीक में दो बार आराम से लगा सकते हैं। ये आपके बालों को जड़ से काला करने में आपकी बहुत ही अच्छे से हेल्प करेगी। आप भी इस रेमेडी को रेडी कीजिए, इसका एप्लीकेशन कीजिए और जो भी आपको इसके रिजल्ट मिलते हैं प्लीज आप मेरे साथ में शेयर कर सकते हैं कमेंट्स बॉक्स में। इसी क्या है, मुझे ऐसी यूजफुल रेमेडीज आपके साथ में अपने चैनल पे शेयर करने का मोटिवेशन मिलेगा। और आपको यहाँ पर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि ऐसी यूजफुल रेमेडीज ताकि ऐसी यूजफुल रेमेडीज को आप मिस ना कर सकें। और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि कोई भी रेमेडी मैं अपने चैनल पर जब भी अपलोड करूँ उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो यहाँ पर मैं अपनी वीडियो को एंड करती हूँ। मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।